आप सभी को जय मसीह की। Jesus Voice YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी को भी ऑन कर लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन हर समय आपको मिलता रहे। कमेंट करने से पहले इस वीडियो को आप पूरा देखें, उसके बाद ही कमेंट करें। आपकी राय आप जरूर दे सकते हैं, आपका जो विचार है आप जरूर कमेंट करके बताइए। लेकिन सबसे पहले कमेंट करने से पहले वीडियो को आप देख लें कि इस वीडियो में मैं आपको बताना क्या चाहता हूं, जो घटना घट चुकी है और मैं प्रूफ के साथ क्या करना चाहता हूं मैं आपको बताता हूं। हमारे जो मसीही समाज में भी कई सारी ऐसी गलत शिक्षाएं आ गई है जो कि बाइबल से बाहर हैं, जो कि बाइबल में है ही नहीं, उसके बारे में बाइबल में बताया ही नहीं गया है। लेकिन इंसान ने क्या कर दिया, अपनी ओर से जोड़ जाड़ के क्या कर दिया, शिक्षाएं बना ली, रीति रिवाज बना लिए, जिसके कारण से आज मसीही लोग क्या कर रहे हैं, उस रीति रिवाजों में, उन शिक्षाओं में, गलत शिक्षाओं में फंसे हुए हैं। उनको लगता है कि मैं इस शिक्षा को या इस इस रीति रिवाज को मानकर क्या करूंगा, मैं स्वर्ग जाऊंगा, या मैं इस संस्था पर विश्वास करूंगा, या मैं इस पास्टर के पीछे चलूंगा, मैं इस बिशप के पीछे चलूंगा और मैं क्या करूंगा, उद्धार पालूंगा। लेकिन ना तो संस्था आपका उद्धार कर सकता है, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, ना तो आपका उद्धार पास्टर कर सकता है और ना ही आपका उद्धार बिशप पोप कर सकता है। आपका उद्धार इस पृथ्वी में जितने भी लोग रहते हैं उनमें से कोई नहीं कर सकता। केवल आपका उद्धार कौन कर सकता है? यीशु मसीह ही उद्धार कर सकता है, क्योंकि उद्धार केवल यीशु मसीह में, उसके अलावा किसी के पास नहीं है। तो यहां पर मैं आपको एक वीडियो दिखाने वाला हूं जहां पर एक गलत शिक्षा है, पास्टर है वो एक छोटे बच्चे को क्या कर रहे हैं, बपतिस्मा दे रहे हैं। और ये आजकल हमारे मसीह समाज में हो रहा है। बपतिस्मा कई प्रकारों में बांट दिया गया है। कोई बच्चे को जन बपतिस्मा देता है, यीशु मसीह के बारे में पता ही नहीं है तो भी क्या करता है, बपतिस्मा दे देता है, डुबा देता है ताकि वो कहाँ जाए, स्वर्ग में जाए। कई झंडे के नीचे क्या करता है, बपतिस्मा देता है, कोई छिड़काव का बपतिस्मा देता है, मतलब अलग अलग बपतिस्मा दे रहे हैं। तो इस वीडियो में एक ऐसे पास्टर हैं और एक छोटा सा बच्चा है होगा, और वे पास्टर क्या कर रहे हैं, एक कुंड में क्या कर रहे हैं, उस छोटे बच्चे को बपतिस्मा दे रहे हैं। क्या इस वीडियो के आधार पर क्या ये बपतिस्मा सही है?
Roaba lui Dumnezeu, Cristiana Marina, în numele Tatălui Amin și al Fiului Amin și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
Există.
तो आप कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या ये बपतिस्मा है वो बाइबल के आधार पर है? क्या बाइबल में कहीं पर भी इसके बारे में लिखा गया है कि छोटे बच्चों को बपतिस्मा देना? आप उत्पत्ति से लेकर प्रकाशित वाक्य तक पढ़ेंगे तो वहां पर छोटे बच्चे का बपतिस्मा कहीं पर भी नहीं हुआ है और ना ही छोटे बच्चों को बपतिस्मा देने के बारे में बताया गया है। आप देख सकते हैं, इसलिए मरकुस सोलह का सोलह में पढ़ेंगे आप, लिखा है वहां पर लिखा है जो कोई विश्वास करे और बपतिस्मा ले उसी का उद्धार होगा। तो उद्धार पाने का जो सबसे पहला कदम है वो क्या है? विश्वास, ना कि बपतिस्मा। बपतिस्मा लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये परमेश्वर की आज्ञा है, ये हमारी पहचान है कि हम मसीह में हैं। ये जरूर लीजिए, आज बपतिस्मा लेने की जरूरत है। लेकिन सबसे पहले क्या करना है? विश्वास करना है। बाइबल में आपको कहीं पर भी ऐसा नहीं मिलेगा कि बपतिस्मा देने के बाद विश्वास किया, बिल्कुल नहीं। पहले विश्वास किया, उसके बाद क्या हुआ? बपतिस्मा। अगर आपका बपतिस्मा छोटी उम्र में हो गया है तो आपको जरूर बपतिस्मा लेने की आवश्यकता है, क्योंकि बपतिस्मा कब लिया जाता है? जब मैं विश्वास करता हूं, मैं पश्चाताप करता हूं, मुझे यह मालूम होता है कि मैं पापी हूं, मुझे यीशु पर विश्वास करना चाहिए। उसके बाद क्या होना है कि पश्चाताप करने के बाद मेरे पाप क्षमा हो गए, उसके बाद मुझे बपतिस्मा लेने की आवश्यकता है, क्योंकि ये परमेश्वर की आज्ञा है। लेकिन अगर हम छोटे बच्चों को बपतिस्मा देते हैं तो छोटे बच्चों को यीशु मसीह के बारे में पता नहीं है, पाप के बारे में पता नहीं है। अगर हम छोटे बच्चों को बपतिस्मा देते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि वो स्वर्ग में जाएंगे, वो वैसे भी स्वर्ग में जाएंगे।